हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए देखते हैं कल के दिन Bank Nifty और nifty में कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, Bank Nifty के अंदर अब हम कॉल कब बाय करेंगे, तो आप लोग लेवल देख सकते हैं तैंतालीस हज़ार एक सौ अंठावन का जो ये लेवल है, ये जो लेवल है तैंतालीस हज़ार एक सौ अंठावन का जो ये लेवल है, इसमें कंडीशन होगी दो। तो आप लोग देख सकते हैं, अगर कल के दिन मार्केट यहाँ पे ज़्यादा नहीं 40 से 50 पॉइंट का गैप अप ओपनिंग होती है और यहाँ पे 9:15 से लेकर के 9:30 तक यानी कि 15 मिनट का कैंडल सस्टेन करेगी, तब हम यहाँ पे कॉल बाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, दूसरा कंडीशन क्या होती है, मार्केट सपोज करिए यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होती है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, अगर यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होती है और यहाँ पे 9:15 से लेकर के 9:45 में, यानी कि 9:15 से लेकर 9:45 के अंदर अंदर इसको जब ब्रेकआउट कर देगी तो यहाँ पे जो हमारी एंट्री होगी नौ बज के पचास मिनट पे एंट्री होगी कॉल साइड के तरफ। और टारगेट की बात करें तो हमारा कॉल साइड की तरफ यहाँ पे रह सकती है डेढ़ सौ से लेके दो सौ पॉइंट तक का टारगेट रह सकती है कॉल साइड की तरफ Bank Nifty के अंदर। तो दोस्तों Bank Nifty के अंदर अब हम पुट कब बाय करेंगे, तो आप लोग लेवल देख सकते हैं, ये जो जोन है पूरा का पूरा ये जोन आप लोग देख सकते हैं बयालीस हज़ार नौ सौ एक से लेकर के बयालीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर का ये लेवल है। अगर इस बीच में ओपन होती है तो हम यहाँ पे पुट बाई नहीं करेंगे दोस्तों, जब तक इसको ब्रेकडाउन नहीं करेगी बयालीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर को, या फिर कल के दिन गैप डाउन खुलेगी। यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे गैप डाउन खुलनी चाहिए 200 से लेकर 250 पॉइंट। ध्यान रहे दोस्तों, 200 से लेकर 250 पॉइंट यहाँ पे गैप डाउन खुलनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा गैप डाउन खुलेगी तो मार्केट साइडवेज में फंस सकती है। ठीक है दोस्तों, अगर कल के दिन 200 से लेकर 250 पॉइंट का गैप डाउन खुलती है और 9:15 से लेकर के 9:30 तक यहाँ पे कैंडल सस्टेन कर जाएगी, तब हम यहाँ पे एंट्री करेंगे पुट साइड के तरफ Bank Nifty में नौ बज के पैंतीस मिनट पे। और टारगेट की बात करें तो ज़्यादा लंबा टारगेट यहाँ पे नहीं रह सकती है, सौ सौ से लेके सवा सौ पॉइंट तक का टारगेट यहाँ रह सकती है Bank Nifty में पुट साइड के तरफ। तो चलिए दोस्तों, अब देखते हैं nifty का क्या हाल चाल है। तो देखिए दोस्तों, nifty के अंदर अब हम कॉल कब बाई करेंगे, तो दोस्तों आप लोग लेवल देख सकते हैं अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस का जो ये लेवल है, सपोज करिए कल के दिन यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होनी चाहिए, कितने पॉइंट का, 30 से लेके 40 पॉइंट का फ्लैट ओपनिंग हो, और उसके बाद यहाँ पे कम से कम जो है 15 मिनट का कैंडल यहाँ पे सस्टेन करेगी, तब हम यहाँ पे कॉल बाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, ज़्यादा लंबा टारगेट के लिए हम यहाँ पे नहीं जाएंगे, यहाँ पे 60 से लेकर 70 पॉइंट का टारगेट के लिए हम यहाँ पे जाएंगे कॉल साइड की तरफ nifty के अंदर। ठीक है दोस्तों, इसमें कंडीशन होगी दो, पहला कंडीशन आप लोगों को मैंने बता दिया। दूसरा कंडीशन, अगर मार्केट कल के दिन यहाँ पे फ्लैट खुलती है इस जगह पे, ये आप लोग लेवल देख सकते हैं 18,455 पे अगर खुलती है तो हम यहाँ पे जो है ना कॉल बाई करेंगे ना पुट बाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर इस जोन में खुलेगी तो हम यहाँ पे ट्रैप में फंस जाएंगे और मार्केट यहाँ पे साइडवेज रह सकती है। ठीक है दोस्तों, अब nifty के अंदर पुट कब बाई करेंगे दोस्तों, तो आप लोग लेवल देख सकते हैं 18,385 का जो ये लेवल है। सपोज करिए कल के दिन यहाँ पे जो है गैप डाउन खुलनी चाहिए, कितने पॉइंट का, 100 पॉइंट का। यहाँ पे गैप डाउन खुलेगी और यहाँ पे 9:15 से लेकर 9:30 तक अगर यहाँ पे 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम पुट बाय करेंगे। ठीक है दोस्तों, और टारगेट की बात करें तो यहाँ पे टारगेट हमारा 80 से लेकर 90 पॉइंट का टारगेट रह सकती है nifty में पुट साइड की तरफ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। ठीक है दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।